जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपके मेरे YouTube channel में जिसका नाम है CivilPlusIt techno। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं zojila tunnel project timelines के बारे में। इस प्रोजेक्ट्स के रिगार्डिंग जो भी कुछ स्पेशल डेट्स हैं, मंथ्स हैं या ईयर्स हैं, जिसमें भी कुछ स्पेशल हुआ है उसके बारे में आज हम यहाँ पे आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। और इसमें हम जो पहला पॉइंट ले रहे हैं वो है अक्टूबर 2013 को कैबिनेट में द रोड टनल प्रोजेक्ट को अप्रूव किया गया था। उसके बाद जो अगला एक्शन आया वो आया था यहाँ पे दो, 2017 मई को, जिसमें कि चार private players bids for ten thousand crore rupees project, जिसके नाम है। इसमें जो चार प्लेयर्स थे जो इन्होंने इसमें कॉन्ट्रैक्ट टेंडर लिया था दस हज़ार करोड़ के लिए, उनकी इन कंपनियों के नाम है लार्सन एंड टर्बो, जिसे कि एल एन टी भी कहते हैं। इसके अलावा इसमें जो दूसरी कंपनी थी वो थी I L N F S, तीसरी जे पी इंफ्राटेक, और जो चौथी और लास्ट इसमें जो कंपनी थी स्टार्टिंग पॉइंट में वो थी रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर। इसमें जो तीसरी इंपॉर्टेंट डेट निकल कर आती है वो है जून 2017। जून के अंत में कॉन्ट्रैक्टर को कॉन्ट्रैक्ट दिए गए और अगस्त 2017 में यह काम शुरू किया गया, जो कि द रोड टनल प्रोजेक्ट का था, जिसके लिए टनल के लिए एक रोड बनाया जाना था, जो कि अप्रूव हुआ था हमारा अक्टूबर 2013 को। इसके बाद जुलाई 2017 में I L N N F S transportation limited, जिसने डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल के सबसे किफ़ायती बिडर्स के रूप में उभर के आए थे, जिन्होंने कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल का निर्माण काफ़ी सस्ते और किफ़ायती तौर पे किया था, जिन्होंने इस टनल का निर्माण चार हज़ार आठ सौ निन्यानवे करोड़ में और सात साल की मेहनत के बाद कर दिया था। जनवरी 2018 में यूनियन कैबिनेट में टनल को 6,809 करोड़ रुपीस में बनाने का निर्णय लिया गया और पाँच साल में पूरा करने का लक्ष्य रखा गया। इसमें जो नेक्स्ट इम्पोर्टेंट डेट निकल के आती है वो है मई 2018। मई 2018 में फाउंडेशन स्टोन, जो कि माननीय श्रीमान प्रधानमंत्री द्वारा रखा गया और काम को शुरू किया गया।
मई 2019 प्रोजेक्ट में फिर से बोली लगाई गई, क्योंकि इसमें जो पहली बाइडर्स थे, जो पहली कंपनी जिसने टेंडर लिया था, जिसका नाम था I L N F S, वो बैंकरप्ट हो चुकी थी, जिसकी वजह से इसका फिर से टेंडर पास किया गया और इसमें नए कॉन्ट्रैक्ट्स को लाया गया। तो जो नए कॉन्ट्रैक्ट्स आए थे वो आए थे जून 2020 में, जिनको कंस्ट्रक्शन ऑफ टनल का निर्माण करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट दिए गए। इसमें जो नेक्स्ट डेट निकल के आती है वो है आई अगस्त 2020, जिसमें कि M E I L Megha engineering and infrastructure limited उभर कर आई सबसे किफ़ायती कॉन्ट्रैक्टर के रूप में, जिसने ये टेंडर 4509 करोड़ में लिया। एम ई I L को सिर्फ टनल का निर्माण करने का ही कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था। अक्टूबर 15 2020 को ministry of highway Nitin Gadkari ji के द्वारा पहला ब्लास्ट किया गया ऑल वेदर zojila tunnel के निर्माण के लिए, जो कि नेशनल हाईवे एक पर होना था। टनल को पूरा करने का लक्ष्य 2026 तय किया गया। उसके पश्चात सितंबर 2021 इसी साल after inspection of minister Gadkari द्वारा टनल की कंप्लीट होने की जो डेडलाइन थी उसको रिवाइज़ किया गया और रिवाइज़ करने के बाद में यह आश्वासन दिया गया कि ये टनल दिसंबर 2023 तक कंप्लीट हो जाएगी, जिसकी पहली कंप्लीशन डेट 2026 थी। तो दोस्तों होपफुली आपको ये होपफुली आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। तो चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you and जय हिंद दोस्तों।